नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
चौदह पंद्रह नवंबर के लिए Ranchi की यातायात व्यवस्था में बदलाव। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के Ranchi आगमन और प्रस्थान को लेकर चौदह और पंद्रह नवंबर को Ranchi की यातायात व्यवस्था में बदलाव किया गया है। ट्रैफिक पुलिस की ओर से इस संबंध में दिशा निर्देश जारी किया गया है। यातायात विभाग की ओर से जारी आदेश के अनुसार चौदह नवंबर को बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर राष्ट्रपति पहुंचेंगी। उस दिन हवाई अड्डा रोड, हिनू चौक, बिरसा चौक, सैटेलाइट चौक, अरगोड़ा चौक, न्यू मार्केट रातू होते हुए राजभवन तक और राजभवन से एटीआई मोड़, सिद्धू कानू मोड़, मोराबादी मैदान तक वाहनों का परिचालन बंद रहेगा। इन सभी रास्तों को राष्ट्रपति का कारकेड राजभवन पहुंचने के बाद खोला जाएगा। इसी तरह 15 नवंबर को राष्ट्रपति प्रस्थान करेंगी। उस वक्त राजकीय अतिथिशाला मोड़, सिद्धू कानू पार्क, एटीआई मोड़, हॉट लिप्स चौक, न्यू मार्केट चौक, अरगोड़ा चौक, सैटेलाइट चौक, बिरसा चौक, हिनू चौक से बिरसा मुंडा एयरपोर्ट तक के मार्ग बंद रहेंगे। Jharkhand बनने के बाद थर्ड ग्रेड में अब तक पैंसठ हजार नियुक्तियां। Jharkhand अलग राज्य गठन से लेकर अब तक तृतीय वर्ग में पैंसठ हजार सात सौ पैंतीस पदों पर ही नियुक्तियां हो पाई है। इनमें से सबसे ज़्यादा पद शिक्षकों के हैं। फोर्थ ग्रेड में पुलिस विभाग में ही मामूली नियुक्तियां हुई हैं। बाकी विभागों में संविदा पर ही फोर्थ ग्रेड के कर्मचारी काम कर रहे हैं। अब तक राज्य में सैंतालीस हजार चार सौ तीस शिक्षकों की नियुक्तियां की गई है। राज्य बनने के बाद सबसे पहले जेपीएससी ने वर्ष 2002 में प्राथमिक शिक्षकों की बहाली ली थी। तब करीब 9000 शिक्षक बहाल हुए थे। इसके बाद वर्ष 2010 में हाई स्कूल में 1700 शिक्षक की बहाली हुई थी। इसके बाद जिलावार 16000 शिक्षकों की बहाली हुई थी। इसके बाद कर्मचारी चयन आयोग के माध्यम से शिक्षकों की नियुक्ति की गई। वहीं कर्मचारी चयन आयोग का गठन वर्ष 2008 में हुआ था। 2011 में आयोग के अधिनियम में संशोधन हुआ। उसके बाद इसके अध्यक्ष चुने गए। फिर आयोग ने बहाली की प्रक्रिया शुरू की है। सोमवार को देवघर पहुंचेंगी द्रौपदी मुर्मू। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू सोमवार को देवघर पहुंच रही हैं। इसे लेकर जिला प्रशासन पूरी तरह तैयार है। बाबा मंदिर में विशेष तैयारी की गई है। उपायुक्त मंजूनाथ भजंत्री की ओर से जानकारी दी गई है कि राष्ट्रपति के देवघर आगमन के बाद बाबा बैद्यनाथ मंदिर में पूरी विधि व्यवस्था एवं वैदिक मंत्रोच्चारण के साथ पूजा पाठ किया जाना है। ऐसे में सोमवार के लिए मंदिर में विशेष व्यवस्था की गई है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के आगमन को देखते हुए बाबा बैद्यनाथ मंदिर में जिला प्रशासन द्वारा सुबह नौ बजे से लेकर दोपहर साढ़े तीन बजे तक आम श्रद्धालुओं के लिए प्रवेश बाबा मंदिर प्रांगण में निषेध किया गया है। इसके अलावा राष्ट्रपति के बाबा बैद्यनाथ मंदिर में दर्शन पूजन कार्यक्रम के बाद आम दिनों की तरह श्रद्धालुओं के लिए मंदिर परिसर खोल दिया जाएगा।
चुनाव को लेकर वार्डों के आरक्षण का काम पूरा। Jharkhand में नगर निकाय चुनाव जल्द होने की संभावना है। चुनाव को लेकर वार्डों के आरक्षण का काम पूरा कर इसका गजट प्रकाशित कर दिया गया है। गजट प्रकाशन के साथ ही विभिन्न वार्डों के संभावित प्रत्याशी रेस हो गए हैं। देर रात तक प्रतिदिन बैठक हो रही है। इस बार के चुनाव में नए नए प्रत्याशियों के साथ नए मतदाता भी वोटिंग में भाग लेंगे। ऐसे में सब लोग यह जानना चाहते हैं कि उनके वार्ड का दायरा कहाँ तक है। इसी को देखते हुए Ranchi नगर निगम के तिरपन वार्डों का दायरा प्रकाशित किया गया। इस कड़ी में रविवार को वार्ड नंबर 11 से लेकर 20 तक के परिसीमन को प्रकाशित किया जा रहा है। 14 नवंबर से इंडियन इंटरनेशनल ट्रेड फेयर का आयोजन। प्रगति मैदान में 14 से 27 नवंबर तक इंडियन इंटरनेशनल ट्रेड फेयर का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें आज़ादी के अमृत महोत्सव की झलक दिखेगी। महोत्सव में इस वर्ष Jharkhand पार्टनर स्टेट के तौर पर शामिल है। इस बार यहाँ खादी के स्टॉल में अलग आकर्षण दिखेगा। इस वर्ष IETF 2022 मेला का theme vocal for local, local to global है, जिसके तहत Jharkhand खादी बोर्ड भी पूरे जोश से मेला का हिस्सा बन रहा है। इसकी तैयारी पूरी कर ली गई है। Ranchi और दिल्ली के कार्यकर्ता लगने वाले मेले में दस्तक दे चुके हैं। मेले में बुनकरों और कारीगरों के हाथों बनी खादी की भंडार, तसर सिल्क की साड़ियाँ, चांडिल की सिल्क साड़ियाँ, कुर्ता पजामा और टोपी समेत इंडो वेस्टर्न ड्रेस को विशेष अंदाज में अलग से पेश किया जाएगा। Jharkhand ओपन यूनिवर्सिटी को चलाने के लिए खोले जा रहे अड़तीस अध्ययन केंद्र। Jharkhand राज्य ओपन यूनिवर्सिटी को चलाने के लिए अड़तीस अध्ययन केंद्र खोले जा रहे हैं। राज्य सरकार व विश्वविद्यालय की ओर से इसकी स्वीकृति दी गई है। उक्त अध्ययन केंद्रों के खुलने से कोई भी व्यक्ति विश्वविद्यालय द्वारा निर्धारित कोर्स के लिए नज़दीक के केंद्र से संपर्क कर सकेंगे। विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर टी एन साहू और रजिस्ट्रार डॉक्टर घनश्याम प्रसाद सिंह ने बताया है कि अध्ययन केंद्र कार्य करने लगा है। विश्वविद्यालय में शुरू किए गए सत्ताईस सर्टिफिकेट, डिप्लोमा और एडवांस डिप्लोमा कोर्स के लिए शुल्क भी तय कर दिए गए हैं। नामांकन के लिए 30 नवंबर तक चांसलर पोर्टल से आवेदन कर सकते हैं। समीर उरांव पर त्रिपुरा के बरमुरा में हमला। Jharkhand के राज्यसभा सांसद पर त्रिपुरा में हमला हो गया है। हमले में भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता और राज्यसभा सांसद घायल हो गए हैं। बताया जा रहा है कि त्रिपुरा की राजधानी अगरतला में एक बैठक में शामिल होने के बाद लौटने के दौरान उन पर टिपरा मोथा समर्थकों ने हमला कर दिया। समीर उरांव भाजपा अनुसूचित जनजाति मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी हैं। त्रिपुरा के खोवाई जिला के बरमुरा में टिपरा मोथा समर्थकों के कथित हमले में वह घायल हो गए हैं। जिस वक्त समीर उरांव पर हमला हुआ, उनके साथ पार्टी नेता विकास देवबर्मा और विद्युत देवबर्मा भी मौजूद थे। सभी अगरतला में एक बैठक करके लौट रहे थे।
मोराबादी मैदान में स्थापना दिवस का मुख्य समारोह। 15 नवंबर को Jharkhand राज्य स्थापना दिवस का मुख्य समारोह Ranchi के मोराबादी मैदान में होगा। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू मुख्य अतिथि होंगी। राज्यपाल रमेश बैस व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन भी मुख्य कार्यक्रम में रहेंगे। इसके अलावा राज्य के आठ मंत्रियों को आठ जिलों का प्रभार दिया गया है। जो जिलों में स्थापना दिवस समारोह के मुख्य अतिथि होंगे उनमें लोहरदगा जिले में मंत्री रामेश्वर उरांव, सरायकेला खरसावां में चंपई सोरेन, बोकारो में जगरनाथ महतो, पश्चिमी सिंहभूम में जोबा मांझी, पूर्वी सिंहभूम में बन्ना गुप्ता, रामगढ़ में बादल, वहीं गढ़वा में मिथिलेश ठाकुर व देवघर में हफीजुल हसन शामिल होंगे। राष्ट्रपति पर टीएमसी नेता के आपत्तिजनक बयान के बाद भाजपा ने फूका पुतला। नंदीग्राम की एक सभा में शुक्रवार को टीएमसी नेता व पश्चिम बंगाल के मंत्री अखिल गिरी ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू पर आपत्तिजनक टिप्पणी की थी। टीएमसी नेता के बयान की देश भर में आलोचना हो रही है। राज्य के प्रमुख नेताओं ने गिरी के बयान की भर्त्सना की है। भाजपा नेताओं ने आक्रोश जताया है। कई जगह टीएमसी नेता के पुतले फूके गए। नेताओं ने ममता बनर्जी और टीएमसी को आदिवासी महिला विरोधी मानसिकता से ग्रसित बताया है। बता दें, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के खिलाफ पश्चिम बंगाल के मंत्री अखिल गिरी द्वारा की गई आपत्तिजनक टिप्पणी पर Jharkhand भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश ने कड़ी प्रतिक्रिया व्यक्त की है। Jharkhand का सबसे ज़्यादा प्रदूषित शहर बना Dhanbad. National clean air programme के तहत Jharkhand के तीन जिलों को प्रदूषण नियंत्रण के लिए भारत सरकार से दो सौ सैंतीस करोड़ रुपए से अधिक मिला है। धनबाद को यह राशि 2019-20 तथा शेष जिलों को यह राशि 2021-22 से मिल रहा है। बता दें, इस राशि से जिलों को प्रदूषण रोकने के लिए प्रयास करना है। भारत सरकार ने एनसीपी योजना के तहत राज्य के तीन जिलों को रखा है। इन जिलों का एक्शन प्लान राज्य सरकार ने बनवाया है। राज्य में प्रदूषण की सबसे खराब स्थिति धनबाद जिले की है। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड का मानना है कि एनसीएपी कार्यक्रम चलाने जाने के बाद Jharkhand के तीन जिलों के पर्यावरण में सुधार हुआ है। Jharkhand के पाँच प्रमुख क्षेत्रों में बनेंगे रोपवे। बोकारो के लुगुबुरु, घंटाबाड़ी और धनबाद के मैथन समेत राज्य की पाँच प्रमुख पहाड़ी क्षेत्रों में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए रोपवे का निर्माण कराया जाएगा। भारत सरकार के नेशनल रोपवे प्रोग्राम पर्वतमाला के तहत पाँचों प्रोजेक्ट शामिल किए जाएंगे। राज्य की भौगोलिक संरचना, सुदूरवर्ती पहाड़ी क्षेत्रों को देखते हुए यह फैसला लिया गया है। Jharkhand के पथ निर्माण विभाग ने इसका प्रस्ताव तैयार कर भारत सरकार को भेज दिया है। वहां से स्वीकृति मिलने के बाद इसके निर्माण की दिशा में आगे की कार्रवाई की जाएगी। Jharkhand में पहले चरण में धनबाद के मैथन, वहीं बोकारो के लुगुबुरु, घंटाबाड़ी, नेतरहाट, सरांडा और दलमा पहाड़ी क्षेत्र को शामिल किया जा रहा है।
उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान के नाम पर हेमंत सोरेन ने ठग लिया सालखन मुर्मू। उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान आधारित स्थानीय नीति और नियोजन नीति और आरक्षण नीति के नाम पर Jharkhand सरकार के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राज्य के लोगों को सिर्फ ठगने का काम किया है। जो काम राज्य सरकार खुद कर सकती थी उसे बेवजह केंद्र के मत्थे मढ़कर हेमंत सरकार ने बस वोट की राजनीति की है। यह आरोप लगाया है कि आदिवासी सेंगेल अभियान के प्रमुख सह पूर्व सांसद सालखन मुर्मू ने उन्होंने कहा है कि स्थानीय नीति, नियोजन नीति व आरक्षण नीति बनाने का काम सिर्फ राज्य सरकार का है, लेकिन हेमंत सोरेन की सरकार ने चालाकी से इसे नौवीं अनुसूची में शामिल किया है। इसका मतलब यह है कि अब नीति बनाने का काम केंद्र सरकार करेगी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.